नमस्कार दोस्तों, मैं colonel Ajay, CEO ajayastromoneyguru dot com एवं first global astro finance digital channel Ajay astro money Guru से आपसे मुखातिब होता हूं। आज के इस विशेष एपिसोड में हम चर्चा करने वाले हैं शेयर बाजार और कमोडिटी बाजार में क्या संभावना है, कौन से वो शेयर होंगे जो तेजी दिखाएंगे और कौन से शेयर धड़ाम से गिर जाएंगे और कौन सी वो कमोडिटीज हैं जो आज तेजी दिखा सकती हैं या कहां पर आप कहां कौन सी वो कमोडिटी होंगी जो मुनाफा वसूली की जद में आ सकती हैं। पूरा प्रोग्राम आप अंत तक देखें और अपनी राय अवश्य दें।
नमस्कार बंधुओं, आज 12 जनवरी सन 2021 महत्वपूर्ण दिन, क्योंकि आज सूर्य और चंद्रमा का मिलन हो रहा है। आज रात्रिकालीन अमावस्या का पर्व बन जाएगा, जहां सूर्य और चंद्रमा का कंजंक्शन होगा। आज चंद्रमा सेजिटेरियस यानी धनु राशि में है, सूर्य और शुक्र भी धनु राशि में यानी सेजिटेरियस में है। चंद्रमा इस, इस का सूर्य, सूर्य शुक्र और चंद्रमा का अद्भुत संयोग धनु राशि में बन रहा है। केतु वृश्चिक राशि में है, स्कॉर्पियो में। गुरु, शनि और Budh, Jupiter, Saturn and Mercury Capricorn यानी मकर राशि में है। मंगल अपनी स्वयं की राशि मेष के अंदर विचरण कर रहे हैं। राहु वृषभ राशि के अंदर विचरण कर रहे हैं, जो कि उसकी उच्च की राशि है। दोस्तों, ये सब ग्रह संयोग बाजारों में मिश्रित रुख की रचना करता है। आपको याद होगा, हमारा पिछले एपिसोड में हमने आपसे चर्चा की थी। वीकली अपडेट्स के अंदर ध्यान से यदि आप सुनेंगे तो हमने भारतीय रुपया को कमजोर अग्रिम बताया था, जो कि कल अक्षर सत्य साबित होता देखा गया। लगभग 23 पैसे की भारतीय रुपया ने अमेरिकी डॉलर के मुकाबले कमजोरी दर्ज की। इसके अतिरिक्त जो स्टॉक्स स्टील सेक्टर के ऊपर हमने मुनाफा वसूली की संभावनाएं अपने वीकली अपडेट में भी कहा था और कल 11 जनवरी के एपिसोड में भी कहा था कि स्टील सेक्टर के अंदर कमजोरी की संभावनाएं बनेगी और वैसा ही बाजारों में कुछ देखने को मिला। Tata steel, steel authority of India, Jindal steel ने लगभग 2 से 3% की बड़ी कमजोरी दर्ज हुई है। और यदि हमारे कल के एपिसोड में आपने देखा होगा, हमने मारुति सुजुकी के ऊपर तेजी की अग्रिम भविष्यवाणी की थी, जो कि सत्य साबित हुई और मारुति सुजुकी ने लगभग 3% की बड़ी तेजी दर्ज हुई। और ना केवल मारुति अपितु टाटा मोटर्स ने भी बड़ी तेजी दर्ज हुई और एडीआर के अंदर भी, अमेरिकन एडीआर में भी जबरदस्त तेजी दर्ज हुई। उम्मीद है कि आप सबने इसका भरपूर लाभ उठाया होगा।
इसके अतिरिक्त बुलियन में भी हमने तेजी की भविष्यवाणी की थी, जो कि अक्षत सत्य साबित हुई और लगभग डेढ़ से दो प्रतिशत तक की तेजी सोने और चांदी के अंदर कल दर्ज हुई। उम्मीद है आपने इसका भरपूर लाभ उठाया होगा। आज क्या संभावनाएं बनती हैं? आज सेक्टर वॉच के अंदर ऑटोमोबाइल, सॉफ्टवेयर, शुगर यानी चीनी, शक्कर, पब्लिक सेक्टर यूनिट्स के अंदर मजबूती की संभावनाएं बन सकती हैं। यह भी मैं आपसे कहना चाहता हूं, एस्ट्रो टेक्निकल के आधार पर निफ्टी और सेंसेक्स पे ध्यान नहीं रखकर यदि हम सेक्टर स्टॉक और सेक्टर और इंडस्ट्रीज विशेष पे ध्यान रखेंगे तो संभवतः अधिक बेहतर रहेगा। स्पेसिफिक स्टॉक्स के ऊपर नज़र रखेंगे तो बेहतर रहेगा। आज स्टॉक वॉच में हम नज़र रखेंगे मारुति सुजुकी, बीईएल, आरसीएफ और टाटा मोटर्स। इस पे नज़र रखनी उचित रहेगी। एक और मैं आपको आगाह करना चाहता हूं, आज नो मून नाइट है। आज चंद्रमा करेगा आज की रात, और ये सूर्य और चंद्रमा का कंजंक्शन अद्भुत रिजल्ट अक्सर लाता है। नो मून नाइट यानी मंगलवार की नाइट अक्सर बुलियन के अंदर विशेष हलचल ला सकती है और अक्सर तेजी भी देखी गई है, तो आप विशेष ध्यान रख सकते हैं। दोस्तों, आप हमारे इस चैनल को दबाकर इस चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं मामूली शुल्क पर। चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कीजिए, ये बिल्कुल निःशुल्क है। इसके अतिरिक्त यदि आप हमारी व्यक्तिगत इंफॉर्मेशंस, रिसर्च और रिकमेंडेशन प्राप्त करना चाहते हैं लाइव मार्केट के अंदर, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं स्टॉक, कमोडिटी एंड करेंसी के लिए nine double eight seven zero five six seven zero four. Number एक बार पुनः सुने, nine double eight seven zero five six seven zero four. याद रखना दोस्तों, यदि आप अग्रिम मेहनत नहीं करेंगे, रिसर्च नहीं करेंगे, विश्लेषण नहीं करेंगे, तो शेयर और कमोडिटी बाजार में आप लाभ नहीं कमा सकते। आपको लाभ कमाने के लिए अग्रिम विश्लेषण करना जरूरी है। एक और एग्रो कमोडिटीज़ के अंदर कल हमने soybean, mustard seed and mustard oil के अंदर गिरावट की संभावना व्यक्त की थी, जो कि अक्षर सत्य साबित हुई। आप भी यदि चाहें तो हमारी विशेष एग्रो रिकमेंडेशंस को भी प्राप्त कर सकते हैं और संपर्क कर सकते हैं।
भारतीय financial astrology, Indian financial astrology संभवतः विश्व में एकमात्र तरीका, साधन या टूल है जो आपको अग्रिम विश्लेषण कर आपको बाजारों में होने वाली हलचल, साधन, भावों के उतार चढ़ाव, तेजी मंदी के सटीक भविष्यवाणी, सटीक विश्लेषण कर अपनी बात आप तक पहुंचाता है। और हम ये लगातार पिछले दो दशकों से ज़्यादा समय से लगातार ये विश्लेषण आप तक पहुंचा रहे हैं। और जो भी महानुभाव इसको सीखना चाहता है, ऑनलाइन financial astrology आप सीख भी सकते हैं। All the very best, good luck, happy trading.